क्या आपने Nelson Mandela के बारे में सुना है? Nelson Mandela का जन्म 18 जुलाई 1918 को साउथ अफ्रीका के मवेजो गांव में हुआ था। इनकी मां का नाम नॉस्कैनी और पिता का नाम गेडला हेनरी था। जन्म के समय इनके पेरेंट्स ने इनका नाम रोहिलहाला रखा था। इसका मीन्स नॉटी होता है। लेकिन जब ये स्कूल गए तो इनकी टीचर ने इनका नाम बदलकर नेल्सन रख दिया। So hello friends, this is Lata Singh from SHRADDHA SMART EDUCATION. Now I am going to tell you summary of chapter 2, Nelson Mandela, Long Walk to Freedom, class 10th from First Flight book. So South Africa में काले लोगों को दबाया जाता था, तो मंडेला और उनकी अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस ने अपार्थ अपार्थिड, अपार्थिड मीन्स होता है जैसे रंगभेद, काले गोरों में फर्क करना, उसके खिलाफ लड़ने में अपना जीवन बिता दिया। और मंडेला के 30 साल जेल में गुजारने पड़े। मंडेला को क्या करना पड़ा? मंडेला ने अपने पूरे 30 साल जेल में गुजारे। और लास्ट में 1994 में साउथ अफ्रीका में प्रजातांत्रिक चुनाव हुए और मंडेला उस नए देश के पहले अश्वेत, अश्वेत मीन्स होता है black, okay, so black means first black president बने वहां के। तो इसकी समरी स्टार्ट करते हैं। द इनॉग्रेशन डे मीन्स उद्घाटन का दिन। Tenth May dawned, it was bright and clear. Tenth May आ गई, मीन्स कि जो 10 मई थी वो आ गई और it was bright and clear, मौसम बहुत ही ज़्यादा चमकीला और साफ था। Many world leader had been coming to the author to pay respect to him. और लेखक के पास जो यहाँ पे राइटर हैं, ओके, उनके पास जो भी जैसे हम विशेष देते हैं ना, तो शुभकामनाएं देने के लिए बहुत काफ़ी वर्ल्ड के जो भी लीडर्स थे, दुनिया भर के जो लीडर्स थे, नेता थे, वो आ रहे थे। It was before the inauguration, ये इनॉग्रेशन से पहले था। The inauguration was to be the largest gathering of world leader there. और उद्घाटन जो था, इनॉग्रेशन था, दुनिया के नेताओं का वहां एकदम से गैदरिंग हो चुकी थी, एकदम से जमघट लग जाता है ना महानतम का, नेता आ चुके थे सभी उनके लिए विशेष देने, तो वहां पे सभी लोग इकट्ठे हो चुके थे।
द प्लेस ऑफ इनॉग्रेशन, अब इनॉग्रेशन का प्लेस क्या था, उद्घाटन का स्थान या जगह। The ceremonies took place in a big open building in Pretoria. Pretoria में एक बड़े खुली जगह में ये जो प्रोग्राम था, सेरेमनी थी, वो हुआ, कार्यक्रम हुआ। This was now the place where the South Africa's first democratic non racial government was to be installed. और अब वो जो स्थान था जहाँ पर साउथ अफ्रीका की पहली जो रेशियल, नॉन रेशियल मीन्स गैर वर्ण सरकार का संस्थापन करना था वहां पे। नॉन रेशियल जो रेस में मतलब नहीं आते, जैसे कि गैर वर्ण होते हैं काले लोग, ठीक है, उनके लिए सरकार का संस्थापन करना था। The swearing in ceremony, swearing means शपथ लेने का कार्यक्रम, सेरेमनी जो चल रही थी कार्यक्रम। On that day the author was in the company of his daughter Zenani. और उस दिन जो यहाँ पे राइटर हैं, लेखक हैं, वो अपनी बेटी जेनानी के साथ में थे। Mister de Klerk was first sworn in as second deputy president. और पहले मिस्टर डी क्लर्क को दूसरे उपराष्ट्रपति की शपथ दिलाई गई। Then Thabo Mbeki was sworn in as first deputy president. और फिर थैबो म्बेकी को पहले उपराष्ट्रपति की शपथ दिलाई गई। It was the author turns then. और फिर लेखक की बारी थी, मीन्स मंडेला की। He was sworn in as the president. उन्हें राष्ट्रपति की शपथ दिलाई गई। He pledged to obey and uphold the constitution and devote himself to the well-being of the people. और उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशन था, संविधान की रक्षा करना, उसे मानना और व्यक्तियों की भलाई के प्रति लगाव रखने की शपथ ली। द ऑथर एड्रेसेस, लेखक का भाषण। The author spoke of the new born liberty. जो लेखक हैं इसमें, जो ऑथर हैं, उन्होंने नई उत्पन्न हुई स्वतंत्रता के बारे में बोला। He thanked all the international guest. और उन्होंने सभी अंतर्राष्ट्रीय मेहमानों का धन्यवाद किया। He said that they had come there to be with his countrymen in the common victory for justice, peace and human dignity. उसने कहा कि वे न्याय, शांति और मानव सम्मान के लिए आम विजय में उसके देशवासियों के साथ होने के लिए वहां आए थे। He pledged to liberate his people from poverty, suffering and discrimination. उसने देशवासियों को गरीबी, दुख और भेदभाव से स्वतंत्र करने की शपथ भी ली।
Display by jets and helicopters, jet और हेलीकॉप्टर्स का प्रदर्शन। After a few moments colourful South African jets and helicopters flew over the Union building there. कुछ मूवमेंट्स के बाद साउथ अफ्रीकी रंगीन जेट, जो कलरफुल जेट थे, और हेलीकॉप्टर्स वहाँ यूनियन की बिल्डिंगों पर उड़े। It was for military's loyalty to democracy to a new government. ये नई सरकार के प्रति उसके प्रजातंत्र के लिए मिलिट्री जो सैनिक थे उनकी वफादारी थी। Then the highest military generals having medals on their chest saluted the author. और फिर अपने जो चेस्ट थे उन पर उनके जो मेडल्स थे, ठीक है, वो लगाए हुए जो मिलिट्री के सबसे बड़े जनरल ऑफिसर थे, उन्होंने जो ऑथर हैं उनको सैल्यूट किया। He thought that they would have arrested him many years before. उन्होंने सोचा कि काफ़ी सालों पहले उन्होंने उन्हें अरेस्ट कर लिया था by force. Singing of the national anthem, राष्ट्रीय गान का गाना। Okay, the day was symbolised for the author by the playing of two national anthems. जो ऑथर हैं उनके लिए दिन में उसी दिन दो राष्ट्रीय गान गाए गए जो कि सिंबलाइज्ड हुए, प्रतीकात्मक किया गया उनको। द वाइट सैंग, जो वाइट थे, गोरे लोग थे, उन्होंने गाया नकोसी सिकेलल। और द ब्लैक सैंग, ब्लैक जो लोग थे उन्होंने गाया Die Stem. These form the old anthem of the republic. और ये जो रिपब्लिक के ओल्ड एंथम थे, ठीक है, ये जो गणतंत्र है उसके पुराने गान थे। द ऑथर्स थॉट्स, लेखक के विचार। On that day of the inauguration the author thought of history. उद्घाटन के उस दिन लेखक ने इतिहास के बारे में सोचा। In the first decade of the twentieth century the South Africa people had patched up their differences with other black skinned people. और ट्वेंटीथ सेंचुरी के पहले डिकेड में ही साउथ अफ्रीका के जितने भी पीपल थे उन्होंने अदर पीपल जो ब्लैक थे उनके साथ अपने भेदभाव खत्म कर लिए थे। They had built a system of superiority also. उन्होंने अपनी श्रेष्ठता के सिस्टम को भी बना लिया था।
It was the basis of the harshest societies, और ये सबसे ज़्यादा सख्त समाजों का आधार था। This system now stood overturned, अब ये जो व्यवस्था थी वो समाप्त हो गई थी। Now it was the system that recognised the rights and freedoms of all people. अब ये जो सिस्टम थी, ये सिस्टम था जो सभी व्यक्तियों के अधिकारों और स्वतंत्रता को पहचानता था। द ऑथर्स रिग्रेट मीन्स लेखक का पश्चाताप। This day came after the sacrifices of thousand of the people. हजारों व्यक्तियों के सेक्रीफाइसेस के बाद, कुर्बानियों के बाद ये दिन आया था। The author thought of himself the sum of all those people. लेखक ने, जो ऑथर हैं इसमें, उन्होंने स्वयं को उन सभी व्यक्तियों का सम माना। He was pained that he couldn't thank them. उन्हें कष्ट था कि वो उनका धन्यवाद नहीं कर सकते थे। फ्रीडम फाइटर्स रिमेंबर्ड, स्वतंत्रता सेनानियों को याद करना। The policy of apartheid created a deep and lasting wound in his country and his people. Means apartheid रंग भेद, काले गोरे में फर्क करना। तो ये जो पॉलिसी थी, नीति थी रंग भेद की, उसके, उनके जो, उनका जो देश था और उनके जो व्यक्ति थे उस देश के, उनके अंदर काफी गहरा प्रभाव छोड़ा था और उससे वहाँ रहने वाले लोगों को एक तरह से बाउंड भी हुआ, मीन्स जख्म हुआ। This policy had produced great freedom fighters, और इस पॉलिसी ने जो ग्रेट फ्रीडम फाइटर्स थे, महान स्वतंत्रता सेनानी, जैसे Oliver Tambos, Walter Sisulus, Chief Luthuli, Yusuf Dadoos और भी, मीन्स इन लोगों को उत्पन्न किया था उनकी इस पॉलिसी ने, रंग भेद वाली नीति ने, ठीक है, और काफी घाव भी दिए थे उस समय। They were men of uncommon courage, wisdom and generosity. ये जो लोग थे वो अनकॉमन करेज वाले थे, मीन्स असाधारण उत्साह था उनके अंदर, विजडम था और जेनरसिटी भी थी, मीन्स उदारता भी थी इन व्यक्तियों में। The country, the country was rich in minerals. जो कंट्री है, देश है, वो मिनरल्स से रिच है, पद-, खनिज जो पदार्थ हैं उनसे अमीर थी। But its greatest wealth was its people. लेकिन इसके महान एक तरह से ग्रेटेस्ट वेल्थ हम बोल सकते हैं वो क्या था? उसके व्यक्ति, उस देश के व्यक्ति।
द डेफिनेशन ऑफ करेज, उत्साह की परिभाषा। From these people the author learn the meaning of courage. इन व्यक्तियों से लेखक जो यहाँ पे ऑथर हैं उन्होंने उत्साह का अर्थ समझा। दे रिस्क देयर लाइफ, उन्होंने अपने जीवन को खतरों में डाला। दे अंडरवेंट ग्रेट टॉर्चर, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा परेशानियों को सहन किया। He learn that courage was not the absence of fear but the victory over it. लेकिन उन्होंने सीखा कि उत्साह भय की एब्सेंस नहीं थी, अनुपस्थिति नहीं थी, लेकिन इसके ऊपर विजय थी। मैन्स नेचुरल गुडनेस, मनुष्य की प्राकृतिक महानता। No one is born hating another person due to colour और रिलीजन। कोई भी व्यक्ति रंग और धर्म, जो भी हमारा रिलीजन है, उसके कारण दूसरे भी व्यक्ति से घृणा करता हुआ जन्म नहीं लेता, बॉर्न नहीं होता है। They could be taught to love, और उन्हें प्यार करना सिखाया जा सकता है। Love comes naturally to the human heart, जो प्यार है वो मानव दिल में प्राकृतिक रूप में आता है, ये तो आप सभी जानते हो। In prison they were pushed to the wall, jail में उन्हें दीवार तक लगा दी गई थी, उनके लिए पुश कर दिया गया था और पूरा बंद कर दिया गया था। But he saw humanity in the hearts of the guards, लेकिन उन्होंने गार्डों के दिलों में मानवता देखी। इट वॉज मैन्स गुडनेस, ये मनुष्य की अच्छाई थी। It can't be put out, इसे खत्म नहीं किया जा सकता। मैन्स ड्यूटीज, मनुष्य के कर्तव्य। In life every man has twin duties, जीवन में हर एक व्यक्ति के दो कर्तव्य हैं। टू हिज फैमिली, अपने परिवार के लिए, to his community and country, और समाज और देश के प्रति। The author found it difficult to fulfil these two duties, और जो इसमें ऑथर हैं, ठीक है, उन्होंने इस चीज़ को फुलफिल करने में बहुत ही ज़्यादा कठिनाई को महसूस किया, अपनी ड्यूटीज़ को निभाने में, दोनों ड्यूटी एक साथ। It was because a coloured man in South Africa was punished if he lived like a human being. ये इसलिए था कि साउथ अफ्रीका में काले व्यक्ति को यदि वो एक मनुष्य की तरह रहता तो सजा दी जाती थी। Such a man was forced to live apart from his own people. ऐसे व्यक्ति को अपने ही व्यक्तियों से अलग रहने के लिए मजबूर किया जाता था, फोर्स्ड किया जाता था। So he was not allowed, allowed to do his duties to his family. इसलिए उन्हें अपने परिवार के प्रति कर्तव्यों को पूरा करने की अनुमति नहीं थी। Freedom defined, freedom defined, मीन्स स्वतंत्रता की परिभाषा। The author was born free. जो ऑथर हैं वो स्वतंत्र पैदा हुए। He was not born with a hunger to be free. वो स्वतंत्र होने की भूख के साथ पैदा नहीं हुए थे। He was free as long as he obeyed his father and obeyed the customs of his tribe. वो अपने पिता की आज्ञा पालन और अपने ट्राइब, जो उनकी जाति थी, समुदाय था, उसके रीति रिवाजों को मानने में स्वतंत्र थे। But soon he realize that his freedom was an illusion. लेकिन शीघ्र ही, जल्दी ही उन्होंने महसूस किया कि उनकी स्वतंत्रता एक इल्यूजन है। इल्यूजन मीन्स भ्रम है। He began to hunger for freedom when it was taken from him. और उन्होंने स्वतंत्रता के लिए भूखा मरना शुरू किया जब उन्हें उनसे मीन्स, जब उन्होंने मतलब उसने स्वतंत्रता के लिए भूखा मरना शुरू किया तो उसने उसे मतलब सारी चीज़ें it was taken from him, उनसे ले ली गई। As a student he wanted freedom to read and go. जैसे कि जब वो स्टूडेंट थे, स्टूडेंट के रूप में पढ़ने के लिए जाते थे तो उनसे पढ़ने की फ्रीडम ले ली गई। As a young man a Johannesburg he wanted freedom to be as per his potential of livelihood and of family. जैसे कि जोहान्सबर्ग में जो भी, अ, यंग मैन युवा होते हैं, युवा के रूप में वो अपनी ताकत के अनुसार बनने की, अपनी और अपने परिवार की जो भी लाइवलीहुड थी, रोजी रोटी चलाना, उसकी स्वतंत्रता चाहते थे, तो वो भी उनसे ले ली गई थी। Desire for freedom made him bold. स्वतंत्रता की इच्छा द्वारा उसका बहादुर बनना। But soon he saw that he was not free like his brother and sister. लेकिन उन्होंने जल्दी ही ये देख लिया कि वो अपने भाइयों और बहनों की तरह स्वतंत्र नहीं था। Then he joined the African National Congress. तब वो अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस में शामिल हुए। Then his hunger for freedom became great for the freedom of his people. तब स्वतंत्रता की उनकी भूख उनके व्यक्तियों की स्वतंत्रता के लिए अत्यधिक हो गई, और भी ज़्यादा हो गई। The desire for the freedom of his people to live with dignity gave him power. उनके व्यक्-, जो उसकी व्यक्तियों की शान से रहने की स्वतंत्रता के लिए इच्छा ने उसे ताकत दी ऑथर को। It made him bold.
और उसने उसे एक मीन्स बहादुर भी बना दिया, बोल्ड बना दिया। It made him live like a monk, और उनको एक मॉन्क की तरह रहने के लिए मजबूर भी किया। द चेन, मॉन्क मीन्स होता है भिक्षुक। The chain on his people became chains for him too. उन, उनके जो व्यक्ति थे और जो पीपल थे, उनकी जो चेन्स थी, जंजीरें थी, उनके लिए भी जंजीरें बन गईं। Oppressor and the oppressed without humanity, अत्याचारी और अत्याचार सहने वाले बिना मानवता के। The author knew that the oppressor must be liberated like the oppressed. लेखक जानता था, जो इसमें ऑथर हैं वो जानते थे कि अत्याचारी को अत्याचार सहन करने वालों की तरह स्वतंत्र किया जाना चाहिए। A man who takes away another freedom become the hated. एक व्यक्ति जो दूसरे की स्वतंत्रता छीनता है वो घृणित हो जाता है। No one is free if he is taking someone else freedom. कोई भी व्यक्ति स्वतंत्र नहीं है यदि वो किसी दूसरे की स्वतंत्रता छीन रहा है या फिर ले रहा है तो। Both the oppressor and the oppressed are robbed of humanity. दोनों अत्याचारी और अत्याचार सहन करने वालों से मानवता छिन जाती है। Mandela become South Africa's first black president. जो मंडेला हैं साउथ अफ्रीका के पहले ब्लैक प्रेसिडेंट बन गए हैं। और Long walk to Freedom ये इनकी ऑटोबायोग्राफी है। Autobiography a personal account of one's own life for, for publication means आत्मकथा, ऑटोबायोग्राफी है। सो, चार चीज़ें आपको जरूर करनी है इस वीडियो को देखने के बाद। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना है ताकि जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिलती रहे। Thank you.